Dear student, welcome to the Universal. इस वीडियो में मैं आप लोगों को 15 और 16 नंबर का, 15 और 16 नंबर का क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ, ठीक है। और जो सब नए हैं चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए कि ताकि जैसे मैं कोई वीडियो डालूँ आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। तो पंद्रहवां क्वेश्चन है, निर्माण कार्य से संबंधित किसी ठेके में, मतलब कि ये तो हमारा दे दिया निर्माण कार्य से संबंधित किसी ठेके में, क्वेश्चन से इसका कोई लेना देना नहीं, ठीक है। एक निश्चित तिथि के बाद कार्य को विलंब से पूरा करने के लिए, क्वेश्चन को आपको मतलब टुकड़े में बांट बांट के पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद आपको समझ में आएगा ठीक से, ठीक है। कहता है एक निश्चित तिथि के बाद कार्य को अगर विलंब से पूरा करता है तो जुर्माना लगाने का प्रावधान है। जैसे मैंने आपको 10 दिन का काम दिया, अगर आप 11 दिन लगाते हैं तो आपको उस पर जुर्माना देना पड़ेगा, ठीक है। तो वही कंडीशन इसमें है। जुर्माना लगाने का प्रावधान इस प्रकार है कि पहले दिन के लिए दो सौ रुपया जुर्माना लगेगा, अगर दूसरे दिन विलंब होता है तो दो सौ पचास रुपया, ठीक है, तीसरे दिन के लिए तीन सौ रुपया। इस तरह से अगर जितना ज़्यादा लेट कीजिएगा उतना पचास रुपया आपका ऐड होता जाएगा। अर्थात प्रत्येक उत्तरोत्तर दिन का, मतलब कि आने वाला दिन का जुर्माना अपने ठीक पहले दिन के जुर्माने से पचास अधिक है। मतलब आपको समझ में आ गया ना, 200 है तो दूसरे दिन 250, तीसरे दिन 300 रुपया, चौथे दिन 350, ये एपी में आ गया, ठीक है। एक ठेकेदार को जुर्माने के रूप में कितनी राशि अदा करनी पड़ेगी, कितना राशि देना पड़ेगा टोटल, यदि यदि वो इस कार्य को 30 दिन का विलंब कर देता है। तो क्वेश्चन समझिए, अगर मैं आप लोगों को 10 दिन का कोई घर बनाने का ठेका देता हूँ और मैं ये कंडीशन रख देता हूँ कि अगर आप इसको एक दिन विलंब करते हैं, जैसे ग्यारहवां दिन कंप्लीट कीजिएगा, जैसे मैंने आपको 5000 में ठेका दे दिया, लेकिन क्या होगा ना, अगर आप ग्यारहवां दिन में कंप्लीट करते हैं तो दो सौ रुपये आपका कट हो जाएगा, मतलब दो सौ रुपये आपका फाइन लग गया। अगर बारहवां दिन में करते हैं तो दो सौ पहला ग्यारहवां दिन के लिए और बारहवां दिन के लिए दो सौ पचास, मतलब चार सौ पचास रुपये आपका कट हो जाएगा। सेम यही कंडीशन आगे फॉलो होगा। तो ये है हमारा क्वेश्चन में कह रहा, समझ में आई बात। अब देखिए क्या करना है, क्वेश्चन इजी है, सिर्फ देखने में बड़ा है।
एपी दिया हुआ, एपी है ये, क्योंकि जुर्माना और ये पचास पचास रुपये बढ़ रहा है, तो ये हमारा दो सौ, दो सौ पचास, तीन सौ, तीन सौ पचास इस तरह से बढ़ रहा है। और कहाँ तक जाएगा ये? तीस दिन तक जाएगा। ये पहला हो गया हमारा, दूसरा दिन के लिए, तीसरा दिन के लिए, चौथा दिन के लिए। तो कहता तीस दिन अगर विलंब करेंगे तो सबका टोटल कित, कितना रुपये जुर्माना हो जाएगा। यहाँ एन दिया हुआ है थर्टी, तो यहाँ पे क्या है, A is equal to two hundred, N is equal to thirty और डी इज इक्वल टू पचास, पचास पचास रुपये बढ़ रहा है। तो आपको क्या निकालना है, एस थर्टी निकालना। एस थर्टी निकालना सिंपल फॉर्मूला है, फॉर्मूला पे आप रख दीजिए, तुरंत निकल जाएगा। देखिए सूत्र से एस थर्टी या एस एन पहले लिखते हैं, N by two, two A plus N minus one into D, ये लग जाएगा। यहाँ से S thirty is equal to thirty by two, two into two hundred plus thirty minus one into D का वैल्यू पचास। यहाँ से पंद्रह बार में कट जाएगा आपका पंद्रह, चार सौ प्लस उनतीस इंटू पचास, पंद्रह चार सौ प्लस नौ पचे पैंतालीस, पाँच नौ दस चार चौदह, पंद्रह, ये अठारह सौ पचास। ठीक है, तो पंद्रह से मल्टीप्लाई कर लीजिए, पंद्रह पचे पचहत्तर के पाँच हासिल सात, पंद्रह अट्ठा एक सौ बीस, एक सौ बीस सात सत्ताईस, बारह हो गया बारह, अब पंद्रह सत्ताईस, एक जीरो इधर से, ये एस थर्टी हो जाएगा। अतः क्या सब रुपया में है ना, अतः ठेकेदार को जुर्माने के रूप में सत्ताईस हज़ार सात सौ पचास रुपये अदा करनी पड़ेगी। ठीक है, ये हो गया हमारा पंद्रह नंबर का क्वेश्चन का आंसर। सोलह नंबर देखते हैं। कहता है किसी स्कूल के विद्यार्थियों को उनके समग्र शैक्षिक शैक्षिक प्रदर्शन के लिए सात नगद पुरस्कार देने के लिए सात सौ रुपये रखी जाती है। सात पुरस्कार है और सातों का योग कितना है, सात सौ रुपया। यदि प्रत्येक पुरस्कार अपने से ठीक पहले पुरस्कार से बीस कम है, जैसे क्या कहने का मतलब, प्रत्येक पुरस्कार अपने से ठीक, अगर पहला वाला पुरस्कार जो फर्स्ट आया उसको पुरस्कार मिल गया आपको चालीस रुपये मिल गया, तो आने वाले को कितना होगा, मतलब कि बीस कम हो जाएगा, तो दो बीस रुपये हो जाएगा। फिर उससे बीस कम, अच्छा यहाँ पे माइनस में नहीं रखना, तो अगर मान लिया जाए कि पहले वाले को अगर दो सौ रुपये मिल जाता है, ठीक है, तो उसके बाद वाले को कितना मिलेगा, एक सौ अस्सी रुपये, क्योंकि बीस रुपये कम। फिर आने वाले को कितना मिलेगा, एक सौ साठ रुपये, फिर आगे उससे एक सौ चालीस रुपये। इस तरह का पैटर्न बनेगा। ठीक है, यहाँ पे एस एन दिया हुआ है सात सौ और एन दिया हुआ है सेवन। ठीक है, क्या करना है, ये डी कितना हो जाएगा हमारा, अब डी के लिए आपको मैं बता रहा हूँ कितना डी हो जाएगा। मान लिया जाए कि पहला जो फर्स्ट प्राइज है वो कुछ अस्सी रुपये मान लीजिए, ठीक है, तो सेकंड कितना हो जाएगा, सेकंड आपका बीस, बीस कम हो जाएगा इसमें, तो साठ हो जाएगा इसमें। थर्ड कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। फोर्थ कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। क्यों, सब में बीस की कमी हो रहा, पहले से नीचे वाले में बीस का कमी, बीस का कमी, बीस का कमी। तो इसका डी कैसे निकलता है, जैसे ये हो गया हमारा एपी हो जाएगा अस्सी, साठ, चालीस, बीस। तो एपी निकालने के लिए कोई पद उससे और उससे पहले वाला पद साठ माइनस अस्सी, तो ये माइनस बीस हो जाएगा। तो सेम उसी प्रकार के से यहाँ पे क्या होगा, माइनस ट्वेंटी। अब निकाल लीजिए आप आपको क्या निकालना होगा, प्रत्येक पुरस्कार का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, सात पुरस्कार है, सातों का मान। पहले अगर ए निकल जाता है तो ए वन हो जाएगा, ए टू में कितना कर देंगे, माइनस ट्वेंटी कर देंगे, फिर ए थ्री निकाल लेंगे, तो इस तरह से हमारा हो जाएगा, पूरा निकल जाएगा। तो सूत्र से लिखते हैं S N is equal to N by two, two A plus N minus one into D. ठीक है, यहाँ से सेवन हंड्रेड सात बट्टा दो, टू इंटू ए का वैल्यू पता नहीं है, एन सात माइनस वन इंटू डी का वैल्यू कितना, माइनस ट्वेंटी। इस सात से एक सौ बार में कट जाएगा और ये दो इधर आ जाएगा, तो दो सौ टू ए प्लस सिक्स माइनस एक बीस, तो कितना हो गया, माइनस एक सौ बीस, छः दूना बारह। ठीक है, तो ये हमारा माइनस एक सौ बीस हो जाएगा, टू ए माइनस एक सौ बीस, ये एक सौ बीस इधर आएगा, तीन सौ बीस हो जाएगा, टू ए, यहाँ से कितना हो जाएगा, एक सौ साठ। मतलब कि पहला वाला को जो पुरस्कार में मिलेगा पैसा एक सौ साठ रुपया, फिर आगे वाले को कितना मिलेगा, बीस रुपया और कम कर दीजिए, एक सौ चालीस, सात जो है। अतः क्या है हमारा पुरस्कार, सातों पुरस्कार का मान 160, उससे कम होगा कितना होगा 140, फिर कम 120, 20 20 कम करना 180, 60, 40 हो गया। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सब में रुपया लगा हुआ रुपया, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आप सभी को अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you very much.